कुत्तों के नाचने से शेर अपनी ग्राउंड नहीं छोड़ता। सरकार लेट देम डांस। एक शेर सौ कुत्तों से नहीं लड़ सकता, शेर सिर्फ अपने इमेज से लड़ता है। भौंकने चाहे सौ भी आ जाए, he just has to learn the art of being a lion. क्योंकि जो सबक बेवफा और गद्दार सिखा के जाते हैं ना, दुनिया में कोई ऐसा कोर्स नहीं है, कोई ऐसा लाइफ कोच नहीं है, कोई ऐसा इंस्पिरेशनल मुआद नहीं है, कोई ऐसा पीटरसन और ये रॉबर्ट ग्रीन वाला माल नहीं है जो इंसान को सिखा सके, जो एक बेवफा सिखा सकता है आपको, जो एक गद्दार सिखा सकता है आपको, जो एक जालिम सिखा सकता है आपको।
दुश्मन कौन है? क्या हर मुखालिफ दुश्मन है? हर दुश्मन मुखालिफ होता हो सकता है, लेकिन क्या हर मुखालिफ दुश्मन है या नहीं? इसके बारे में आप क्या कहते हैं?
अल्लाह हर इंसान को मेरी दुआ है इतनी तरक्की और इतनी कामयाबी और इतना सुकून दे मन के अंदर कि उसके दुश्मनों के वार जो है ना उसकी स्किन क्रॉस ही नहीं कर सकते। वो आपको गाली दे रहा है, देने दो। वो आपके खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करना है, करने दो। वो हर जगह पे जाके आपके बारे में मुंह खोल रहा है, जलील कर रहा है, राज दे रहा है आपके, करने दो उसको। So if anybody believes in belittling me और यू और अस, it doesn't matter. मतलब मैं ऐसा आदमी हूँ कि जब मुझे लग जाए ना तो मैं इस तरह खामोश होता हूँ, फिर खामोश ही हो जाता हूँ। So I think that thing that keeps you going on is अल्लाह ने मुझे चूज़ किया इस पेन के लिए, मेरे नसीब में ये गम आया है, क्योंकि ये तो बड़े किस्मत वाले लोगों को अल्लाह बेवफाई का ज़ख्म देता है, गद्दारी का ज़ख्म बड़े किस्मत वाले लोगों को मिलता है। वो काम करो नहीं जिस पे यू टर्न लेना पड़े, उस गली जाओ नहीं जिसका रास्ता पूछना नहीं है, मुंह फेरें, चलते रहें, तकलीफ होगी। आप सबसे ज्यादा तकलीफ दे आपको ये होगा आपकी तन्हाई। वो कहते हैं ना, खालिद बिन वलीद के बड़े प्यारे जुमले थे, अल्लाह किसी बुजदिल की आंख को नींद ना दे। और मेरी दूसरी दुआ है, अल्लाह किसी दलेर बहादुर शेर को कुत्तों के हाथों ना मरवाए।
शेख, लास्ट टाइम हमने बात की मुनाफिकत के ऊपर, जो कि थोड़े आपकी तरफ होते हैं, कभी आपकी तरफ और कभी नहीं होते, और कभी भी आपकी पीठ पे छुरा घोंप के चले जाते हैं।
हम्म
तो आज हम बात करते हैं ब्लैक एंड वाइट दुश्मनी पे, प्योर दुश्मन पे।
प्योर
लेकिन उससे पहले ये बात करना बहुत ज़रूरी लगता है कि दुश्मन कौन है? क्या हर मुखालिफ दुश्मन है? हर दुश्मन मुखालिफ होता हो सकता है, लेकिन क्या हर मुखालिफ दुश्मन है या नहीं है?
नहीं,
इसके बारे में आप क्या कहते हैं?
देखिए हर मुखालफत होना इज़ नेचुरल. अल्लाह कुरान में भी फरमाता है ला यज़ालूना मुख्तलिफ़ीन, इख्तलाफ तो हमेशा होगा। आगे अल्लाह ने कहा इल्ला मा रहिमा रब्बी, मगर जिस पे अल्लाह का रहम हो। तो किसी ज़ाविये से, किसी नुक्ते से, किसी ओपिनियन से, किसी पर्सपेक्टिव से, किसी डॉक्ट्रिन से किसी का इख्तलाफ होना, नज़रिए से इख्तलाफ होना, ये एक नेचुरल हमारी क्रिएशन का पार्ट है। वरना इस्लाम के अंदर भी एक मसले पे चार चार फतवे ना होते।
ये चलता है। बात ये है कि वो मुखालफत अगर बात से है तो तो वो मुखालफत कहलाएगी, अगर वो ज़ात से है तो वो दुश्मनी है।
जैसे एक बच्चा है, वो वो एक चीज़ करना चाहता है और उसका बाप जो है उसको एक मना करता है, उसके एंटी जाता है हमेशा। उसको लगता है कि हमेशा, और यूथ को यही लगता है कि यार ये तो हमेशा मना ही करते हैं मुझे इस चीज़ से, तो वो उसको अपनी साइकोलॉजी के अंदर क्या जगह दे?
हम्म।
खैर ख्वाह तो नहीं लगता ना। देखें एक नॉर्मल आदमी को कि एक मना कर रहे हैं मुझे एक चीज़ से, उसको वो क्या कैटेगराइज करेगा उस उसकी मुखालफत को या उसके कंसेंट ना देने को। इसी तरह
देखिए, मैंने आपसे कहा है ना, दुश्मनी का ताल्लुक ज़ातियात से,
सही।
उस ज़ात से जुड़े हुए जो नज़रियात हैं और जो उस ज़ात से जुड़े हुए मामलात हैं, जो उसके अकवाल हैं, अफकार हैं, whatever the thought frame and things, वो तो गलत, उससे तो मुखालफत हो सकती है आपकी, मगर वो उस स्टेशन पे जाना कि जहाँ पे वो ज़ात ही पूरी मजरूह हो जाए उसके माइंड में, पूरी ज़ात ही उसको चैलेंज कर रही हो, और वो सिर्फ उस बात का इनकार नहीं कर रहा, वो उस ज़ात को भी डिसफंक्शन करना चाहता है। और मेरा एक और भी जुमला ऐड कर लें कि मुखालफत जिसमें हसद हो, बुग़्ज़ हो और जिसमें अपनी इनसिक्योरिटी हो, इसे दुश्मनी कहते हैं। ये एक अच्छा जुमला है मेरे ख्याल से कि मुखालफत अगर एकेडमिक और इंटेलेक्चुअल है, इल्मी फ़िक्री है, तो ठीक है, ये तो डिस्कसेबल हो सकता है, ये तो हर जगह होता है।
सही, ठीक है, ये तो उलमा में भी होता है और उस पर बैठ के बात हो सकती है।
इसमें एक ज़ात, एक बरादरी, एक अकीदा, एक मसलक, एक मज़हब, एक दीन और इसके गैर में भी हो सकती है, मगर जहाँ पर मुखालफत की बुनियाद दलील नहीं है, बुग़्ज़ है, हसद है, कॉम्प्लेक्स है, इनसिक्योरिटी है, अनाद है, तकब्बुर है, कोई ज़ाहिरी ज़ाती पहलू है जिसकी वजह से ये दुश्मनी होती है। और इसको भी अगर फर्दर एलेबोरेट करने चाहें कि आप इसको किस लेवल तक रखना चाहते हैं, तो अगर आपकी सिर्फ नज़रिए के अंदर अगले की ज़ात बुरी है तो ठीक है, इस पे तो इतना मसला नहीं होता।
सही है,
अगर आप उसे एग्जीक्यूट करके मैदान जंग में लेके आएंगे कि मैं इसे ख़त्म करूंगा, जैसे हसद का भी बारे में कहता ना कि भाई एक ये है कि भाई आ, इनसे छिन जाए और मुझे मिल जाए, ज़वाल नेम अनिल मुनम, जिसे इनाम हुआ हुआ उससे ज़वाल हो जाए और मुझे मिल जाए, तो ये ज़रा बड़ा हसद है।
सही है,
और अगर ये वाली बात सोच है, रश्क है कि भाई इसके पास है मेरे पास भी हो जाए, तो इसे इसे गिब्ता कहते हैं।
सही है, गिब्ता कहते
तो दैट्स नॉट हसद एक्चुअली, ये तो प्रेजेबल भी हो सकती है कि भाई अल्लाह ने इसको इल्म दिया मुझे भी मिल जाए, लेकिन इसका ख़त्म हो जाए और मुझे मिल जाए,
हैं, सही है, सही है, ये ये कंडेमेबल है।
ये है। अब ये एग्जीक्यूशन में जब जाएगा तो दुश्मनी है,
ओके,
और इसके लिए उसको डिक्लेयर करना लाजिम। मुनाफिक कभी भी इस स्टेट ऑफ माइंड को डिक्लेयर नहीं कर सकता,
ओके,
दुश्मन डिक्लेयर करेगा।
तो आपका एक जुमला है जो आप अपनी तकरीरों में
यानी मुनाफ मुनाफिक भी दुश्मन है, दुश्मन मुनकिर भी दुश्मन है, लेकिन मुनाफिक मुनाफिक कभी भी अपनी दुश्मनी डिक्लेयर नहीं कर सकता, ये डिक्लेयर करेगा।
डिक्लेयर नहीं कर सकते।
और जो डिक्लेयर करता है आपकी मुखा, अपनी मुखालफत और अपनी बुग़्ज़ इनाद और अपने तकब्बुर और अपने हसद को आपके साथ, that's a pure enemy, pure enemy in the front line जो लड़ेगा आपके साथ। Go ahead.
एक तकरीर के अंदर आप जुमला कहते हैं कि वो दुश्मनी, वो ज़िंदगी क्या है उसमें दुश्मनों का सामना ना करना पड़े। तो इसका क्या मतलब है कि दुश्मन ज़्यादा होना चाहिए ज़िंदगी के अंदर, ज़्यादा फ्रंट फुट पर आगे खेलें हम, बनाएं दुश्मन।
ठीक है, एक हदीस में आता है ला ततमन्नु लिका अल उदुफ, दुश्मनों से मुलाकातें करने की तमन्ना नहीं करनी चाहिए। Learn to live in harmony and peace, अमन में रहना का आदत होनी चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ, जब एक इंसान इंटेग्रिटी, वैल्यूज और
राइट्स, हक।
कोर कोड और कोर के साथ जी रहा होता है ना, कोर वैल्यूज और एथिक्स पे खड़ा होगा, जहां उसकी सेल्फ एस्टीम होगी, गैरत होगी, एक मिजाज होगा, ज़्यादा झुकने वाला आदमी नहीं होगा और इज्जत एहतराम करने वाले लोग होंगे, लेकिन ज़्यादा इंटिमिडेट नहीं होते, जो जो ज़्यादा उठाई गिरे नहीं होते, जो उस टाइप का मिजाज नहीं होगा, और अपनी राह पे, अपनी सिमत पे, अपना मशरिक अपना मगरिब खुद बनाने वाले लोग जो होते हैं, ऐसे लोगों के साथ दुश्मनियां अक्सर होंगी नहीं, यकीनन हो जाती हैं लोगों को, क्योंकि ये लोग जहां से गुजरते हैं ना, ये एक बहुत ही इनसिक्योर पार्टी को मज़ीद इनसिक्योर कर जाते हैं, ये इंटिमिडेट कर जाते हैं अगले को।
हम्म।
इनकी प्रेजेंस का एक ऑरा अल्लाह ने रखा होता है जो तंग करता है लोगों को। अच्छा, फिर वो जो कमज़ोरी में बड़े ख्वाब देखने वाला होता है ना, इसके भी दुश्मन ज़्यादा इसलिए हो सकते हैं क्योंकि बातें बड़ी हैं और मतलब एक उससे दुश्मनी करते हैं लोग जो बहुत हल्का होता है, और एक उससे लोग दुश्मनी करते हैं जो बहुत पावरफुल होता है। एक उससे दुश्मनी करते हैं जो बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हुए अपने आप को हल्का रखता है, और एक उससे भी लोग बहुत दुश्मनी करते हैं जो बहुत हल्का होते हुए अपने आप को बहुत पावरफुली प्रोजेक्ट करता है। ये चारों के चारों माशरे के अंदर उस तबके को जो अपने सेटल्ड हलकों में बैठे हुए हैं या मुनाफिक बैठे हुए हैं, उनको बहुत बॉदर करेंगे और डेफिनेटली उसको दुश्मनी मिलेगी। तो वो ज़िंदगी जो हवाओं के मुखालिफ गई नहीं कभी, जिसने रीत रिवाज तोड़े नहीं कभी, जिसने अपने आप को चैलेंज नहीं किया, जो कभी निकला नहीं उस कुएं से बाहर निकल के उसने एक्सप्लोर नहीं किया, जिसने दिल नहीं दिया किसी को, हो नहीं सकता कि उसको दुश्मनियाँ नसीब ना हो। तो वो ज़िंदगी क्या जिसे दुश्मन नसीब हो, मतलब वो ज़िंदगी क्या जिसने कदम ना बढ़ाए हो, ये मतलब है।
अच्छा, आप एक और जुमला, क्योंकि मैं पहले सारे वो जुमले क्लैरिफाई कर दूं, लोग तकरीर सुनते हैं लेकिन मैं चाह रहा हूँ शेख साहब से आज तशरीह करा लूँ कि मैं इनका मतलब क्या है।
हाँ,
दोस्तों को सज्जन किस तरह बना सकते हैं? मतलब how is it possible? और कुरान की भी आयत है कि तुम्हारे और किसी के दरमियान अगर दुश्मनी है तो तुम्हारा वली हमीम दोस्त बन जाएगा।
हम्म।
लेकिन आपका क्या कॉन्सेप्ट है कि दोस्त जो है वो वो करीब कैसे हो सकता है?
देखें, आ,
दुश्मन करीब, दुश्मन को दोस्त कैसे बना सकते हैं?
एक बेवकूफ़ इंसान जिसे हम सफ़ीह कहते हैं अरबी में, वो है जो अपने करीबियों को भी अपना दुश्मन बना लेता है। और एक समझदार हकीम इंसान और एक तजर्बेकार डीप प्रोफाउंड इंसान जो डेप्थ होती है जिसमें, उसे वो फ़न अल्लाह ने सिखाया होता है और कुछ माशरे ने, कुछ तरबियत ने से कि वो अपनी अल्फाजों और अपने रवैयों से अपने दुश्मनों को अपनी दोस्तों की कैटेगरी में लेके आता है और अपने दोस्तों को अपनी सज्जनों की कैटेगरी में लेके आता है। मतलब उनका रुझान अपनी तरफ बढ़ाता है वो अपने रवैये, अपने अल्फाजों से। इसके लिए सब्र चाहिए, हौसला चाहिए, जिगर चाहिए, स्ट्रेटजी चाहिए आपको, और उनके तीर और उनकी नेगेटिविटी अब्जॉर्ब करने का आपको कलेजा चाहिए। तो ही तो वो कहते हैं, आपने वहाँ तक मार खानी होती है उनके लिए कि वो कहें कि यार मैं इसके साथ ज़िंदगी इसलिए नहीं गुजारता कि इसका ब्रांड बहुत अच्छा है या इसका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, मैं इसके साथ ज़िंदगी इसलिए गुजारता हूँ कि यार ये इतनी बर्दाश्त कर सकता है हमारी, इसलिए हम उनके साथ बैठे हुए हैं, इसलिए नहीं कि वो बहुत काबिल आदमी है।
सही है।
तो काबिलियत आपको बाज़ार में बहुत मिलेगी, बर्दाश्त नहीं मिलेगी उसमें। बर्दाश्त भी मिलेगी मगर वसअत नहीं मिलेगी, वसअत भी मिलेगी मगर ज़र्फ़ नहीं मिलेगा, ज़र्फ़ तो मिलेगा मगर लोग नहीं मिलेंगे, लोग मिले मगर लोग ना मिले, ज़र्फ़ मिलेगा तो अफ जिसे हम कहते हैं माफ़ी नहीं मिलेगी, माफ़ करने वाले लोग, दरगुजर करने वाला मिजाज नहीं मिलेगा।
हम्म दरगुजर।
दरगुजर करने वाला मिजाज मिल भी गया, ये सबके साथ जो पैकेज में पीछे, तो ताना देने वाले लोग मिलेंगे नहीं मिलेंगे आपको, ताने देने वाले लोग मिलेंगे जो याद दिलाएंगे कि वो तू कीता सी पाँच साल पहले। ये सारी चीज़ों से दोस्त दुश्मन बन जाते हैं। और दुश्मन जब मार रहा होता है ना, तो वो मारते वक्त उसमें से कुछ इतने अजीम लोग थे जो देख रहे होते हैं कि यार ये इतनी मार के अंदर भी अपने स्टैंडर्ड्स, वैल्यू और एक ख़ानदान लेके आया है यहाँ पर। तो that's the beauty रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। एक बादशाह जब इन्होंने कैप्टिवेट किया, तो मेरे ख्याल से सुमा, सुमामा था, हाँ, तो वो when he was captivated, तो उसने अपने दस बारह दिन चौदह दिन उसने अपनी बादशाहत का मिजाज रखा, उसने एटीट्यूड रखा जो भी उनको सर्व करने आ रहा था।
हम्म सुमामा इब्न उसाल। हम्म
भाई बादशाह तो बादशाह है ना, जेल में भी है, इम्प्रिजन्ड भी है, तो बादशाह है वो, तो एटीट्यूड वो एक कॉमनर वाला थोड़ी रखेगा।
सही है।
तो चौदह दिन तक जब वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिसबिहेव करता रहा, डिग्रेड करता रहा, वो कहते हैं मतलब गुलामी के अंदर भी उसने अपना, एंड the way royally रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रीटेड हिम, कि मैं तुझे अंजिल नासा मनाजिल, मैं तुझे तेरी मंजिलत के मुताबिक ट्रीट कर रहा हूँ, मैं तुझे कॉमन प्रिजनर की तरह ट्रीट नहीं कर रहा।
और प्लस वो रिफ्ट जो था, जो बर्दाश्त थी, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्माइलिंग एटीट्यूड था, उसने ऐसा गर्वीदा कर दिया उसको। उसने कहा, मुझे कहा ये अब चेने शेने तो वैसे ही मेरे पे नहीं है, ह्यूमन राइट्स का तो आपने वैसे ही बड़ा ख्याल रखा है, आप कलमा बताएं, आपका कलमा क्या है? I want to join, I want be a part of you.
बल्कि शेब अबी तालिब के अंदर भी इसी तरह था ना, तीन साल मुसलमानों ने जब जुल्म बर्दाश्त की है तो सामने वाले दुश्मन वो जो ट्रीटी जी
तो जिन्होंने पिटिशन फाइल किया था मक्के में, जो आवाज़ उठाने वाले लोग थे कि भाई हमारे अपने लोग हैं,
जी, तो दुश्मनों के सफ़ों के अंदर भी आप एक सिंपैथी लेके आते हैं।
मारने की भी एक हद होती है। हाँ, तो just because he has an ideology against something, he is our family as well. उजागर किया ना उस दर्द ने, उस तकलीफ ने, उस बर्दाश्त ने, उस वुसत ने, उस कलेजे ने, उस जिगर ने कि भाई इतना नहीं बनता यार, इतना मत मारो अगले को। तो वो चीख पड़े अंदर से, तो उनके अपने अंदर से आवाज खड़ी हो गई। तो ये कैसी जिंदगी है अदील कि हम बना नहीं सके।
ये हाँ बना नहीं सके। और इस पे आप हमें हमें गाइड करते हैं बार बार के देखो हर इंसान की एक कीमत होती है।
कीमत से मुराद ये नहीं होता। अच्छा, ये भी जुमला ज़रा सही है, हर इंसान की कीमत होने का जुमला ये नहीं मिलता कि हर इंसान बिकाऊ होता है।
<laughs> जी
हर इंसान की कीमत होती है उसका दिल खरीदने की।
बिल्कुल।
दैट्स
और और आप आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर कई दुश्मन मिले होंगे, अंदरूनी भी बैरूनी भी, तो आपको क्या लगता है कि बाइबल है कुछ, क्या करना पड़ता है उसके लिए, ज़रा समझाएं।
हाँ,
जब आप बोलते हैं कीमत है, दुश्मन थे आज नहीं है, कीमत अदा की है मैंने उसकी, इसका क्या मतलब?
देखें, कुछ लोग कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी ज़िंदगी इख्तितामी करने की कोशिश की, लेकिन इधर नहीं आए। अबू जहल नहीं आया,
सही है,
रोज़ रोशन भी दिख गया ना उसको, उसने मौत लेना कबूल किया। उसने कहा मैं अपनी ज़िंदगी में इतनी सरदारी, बनु मखजूम की सरदारी मेरे पास थी, मैं बनु हाशिम के थल्ले नहीं लग सकता। That was there, he was honest to the core of his enmity, उसने उसी पे जान दी। बाज़ ऐसे थे जो वहाँ पे मुखालिफ थे, यहाँ के फिर यहाँ के बड़े लीडर्स बन गए।
सही,
उमर बिन ख़त्ताब हैं, खालिद बिन वलीद हैं, got big giants over here as well. तो कुछ आएंगे, कुछ हाथ मिलाएंगे, कुछ आपके साथ वक्त गुजारेंगे, आपके साथ आपको एक्सप्लोर करेंगे, कुछ नहीं आएंगे, कुछ पीछे रहेंगे। लेकिन पॉइंट यहाँ पर यह है कि जब आपकी मुखालफत, देखें आप गुजर रहे हो ना एक इलाके से, तो एक आपकी वो मुखालफत है जो आपके पीछे पीछे आ रहा है,
सही है,
एक आपकी वो मुखालफत है जो आप कहीं से गुजर रहे हो तो वहां पर उससे मुखालफत हुई है, दुश्मनी हुई है,
हाँ वहाँ गुजर गुजरते हुए मसला करेगा।
ठीक है। और एक आपकी वो मुखालफत है जो ऊपर से आपकी सर्वेलेंस कर रहा है।
हम्म
सबसे खतरनाक दुश्मन वो होता है जो जिधर आप जाओगे ना वो पीछे आपके आएगा।
ठीक है,
आप राइट हो गए वो भी राइट, आप लेफ्ट हो गए वो भी लेफ्ट, वो भी स्ट्रेटजी आपके मुताबिक करेगा,
आप एक और इंडस्ट्री में जाएंगे वहाँ भी घुस जाएगा, आप एक और जानवर निकालेंगे कैटेगरी उसमें भी आ जाएगा।
घुस जाएगा वहां पर। उसने क्योंकि उसका मकसद कभी उस, लेकिन क्योंकि वो नीच इतना है कि वो कभी भी आपको क्रॉस करके आगे नहीं लड़ना चाहता।
सही है,
हम तो फ्रंट से लड़ रहे हैं ना भाई, जो पहली हिट लगती है हमें लगती है अगर हम किसी भी नई चीज़ को एक्सप्लोर करते हैं एज मिदरारियंस, तो वो पीछे होगा आपके।
हम्म
आपने वहां कामयाबी करनी है तो सबसे मसला यहाँ पर ये, वो को, कोई भी शख्स जिसके साथ दुश्मनी रही मेरी, वो वापस इसलिए नहीं आ सकता कि वो कुएं का मेंढक है और कुएं में ही उसको अपनी जगह चाहिए थी, और कुएं के अंदर उसने हमसे इतना ले लिया हुआ है मुझसे कि वो वहाँ पे राज कर रहा होगा अपना। हाँ, चीखें उसकी जब निकलेगी जिस दिन मैं कुएं में पहुंचूंगा वहाँ पर चक्कर लगाने के लिए, that's the day they that's they they going to get intimidated.
हम्म।
इसकी मिसाल आप देख लेना, नाइक साहब आए हुए ना अभी पाकिस्तान के अंदर,
नहीं तो आप दरवाजे खुले रखते हैं अपने दुश्मनों के लिए?
तो कब बंद कब है? कभी कभी
ये किसी से इतनी दुश्मनी की हो ख़ानदान के अंदर प्रोफेशनली या ये ये
नहीं नहीं, ये ये एटीट्यूड से ताल्लुक़ रखती है। जो आदमी ज़िंदगी के अंदर उसकी दुश्मनियां रही हों या उसकी मतलब दुश्मनियां तो हमारी ऐसी भी रही है ना कि जान तक आ गई हमारी, मेरी अपने इस फील्ड से हट के भी तो मेरी दूसरी जगह मुखालफत है, दुश्मनी रही, मेरी हमारी फैमिली में रही हैं, ज़मीनों के कामों में रही हैं, और भी बहुत से मसले मसाइल हैं, अपने मिदरार से रिलेटेड भी रही हैं।
हम्म।
तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि जो आदमी ग्रो कर रहा होता है ना, उसे उन वक्तों में कभी भी ग्रज पालने का ना टाइम होता है और ना उसका इतना मुकाम होता है और ना उसका कद होता है कि वो पाले किसी को।
सही है,
तो कुछ बेवकूफ़ों को शायद ये लग रहा होता है कि भाई शायद अभी भी हैं ये मेरे माइंड पे सवार होंगे, I am somewhere else. और कहते हैं ना the best revenge is to forget them. तो मेरा सबसे ख़तरनाक बदला भी यही कि मुझे याद ही नहीं है कोई। हाँ, उनसे सबक मैंने जो सीखी है ना, वो हम मार्केट में देते हैं सबको कि भाई तुम्हारा तुम्हारा वार करने का तरीका ये था, तुम्हारी मुनाफ्कत ये थी, तुम्हारा ये तरीक़ेकार था, तुम हर पाँच छः जगहों पे जाके हर किसी के जाके आके मामले ख़राब करके हमारे खिलाफ।
सही है, दैट्स एक्सपीरियंस.
तो मैंने सीख लिया उनसे कि भाई इसका वार ऐसा है, इसका वार ऐसा है। वो मेरी ज़िंदगी पे कोई सवार नहीं, I don't even remember most of them in my life. I have moved on, I have way big success and achievement in my life what what where I am right now. तो अगर आप तो वो तो कब मतलब दरवाज़ा वही आदमी बंद करेगा ना जिसके पास ज़र्फ नहीं होगा, जिसके पास अचीवमेंट नहीं होगी, जिसके पास गुस्सा होगा, जिसके पास एजिटेशन होगी।
लेकिन क्या दरवाजे खुले हुए हैं?
मेरे पास ये है ही नहीं। मैं किसी से अगर लड़ा हूँ या कोई मुझसे लड़ा है सारी ज़िंदगी में, इसके अंदर मेरा उसके ख़िलाफ़ कुछ है ही नहीं, क्योंकि मैं चीरते हुए चलता गया। मेरी लाइफ के चैलेंजेस इतने इतने अजीब रहे हैं, मेरे पास टाइम ही नहीं रहा कि मैं इस उनके लिए। और आज भी मेरी लाइफ की कंटेंटमेंट इतनी है कि मैं बैठ सकता हूँ टेबल पे। If you take me to a table with anyone, I can sit with them. मैं किसी भी दुश्मन मुखालिफ के साथ बैठ सकता हूँ, मैं चेयर कर सकता हूँ। लेकिन अब उनके लिए और मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि उस वक्त तो मैं शायद ट्वेंटी परसेंट के ऊपर राजी हो जाता था, अब तो it's very difficult to convince me now.
मतलब मैं ऑब्वियसली ये भी मैसेज ज़रूर देता हूँ और दूंगा यहाँ से कि भाई आए, मैं सोशल मीडिया पे भी तू देख लेना, खामोश नहीं रहता हूँ। मतलब आई हैव माई ओन, बस मेरी अपनी ज्ञान चल रहा होता है। I don't give comments about anyone in the world. क्योंकि
But but it's like मैं आपसे जब बोल रहा हूँ ना दरवाजे खुले हैं, तो आप आप उसमें ये कह रहे हैं कि वो आएगा,
दरवाजे खुले आए मैं बात कर सकता मेरे पास नहीं, मेरे पास एक तो नंबर वन कोई ग्रज नहीं है, ना ही मेरे पास कोई वूंड है, मेरे पास कोई जख्म नहीं है।
ठीक है, ठीक है,
मेरे पास एक स्कार होगा जिस स्कार से मैंने सीखा हुआ है, वो आए वो ना आए मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं अपना अखलाक, अपना एहतराम, अपनी तमीज़ अपने दुश्मनों के लिए भी उतनी ही रखता हूँ जितनी मैंने अपने दोस्तों के लिए भी रखी है कभी। तो अगर वो आएंगे इसलिए नहीं क्योंकि ऑब्वियसली जिस जगह पे हमला हुआ हुआ है और जिस तरह से उन्होंने, इसलिए कहते हैं ना दुश्मनी ऐसे करो कि कल को टेबल पे बैठ सको, और दोस्ती इस तरह रखो कि कल को you can say good bye to someone.
हम्म,
ये इस तरह की दुश्मनी के कभी शक्ल ना दिखा तो
या ये ये हमें हमें जो है वो फैमिली के अंदर, बिजनेस के अंदर सिखाया जा रहा था कि किसी को इतना इतना ना इतना बढ़ा दो कि उसको तुम छोड़ ना सको एज ए क्लाइंट
हाँ, और किसी को इतना जलील मत करें कि कल को आप बैठ ना सके।
कि हाँ।
तो, तो you know very well you are amongst those and Waki is amongst those and everybody knows around me कि मुझे पता है मैं तो बैठ सकता हूँ, मुझे किसी के साथ बैठने में कोई इशू थोड़ी है आज भी, मेरे फैमिली के अंदर हो या फैमिली के बाहर हो या मेरे प्रोफेशनल सर्कल, मुझे क्या इशू क्या है?
hmm, हम्म, लेकिन
क्योंकि मैंने इनिशिएट नहीं की थी जंग,
हम्म,
मेरे खिलाफ जब इनिशिएट, तो ऑब्वियस तो दुश्मन के अल्लाह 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 हर इंसान को मेरी दुआ है इतनी तरक्की और इतनी कामयाबी और इतना सुकून दे मन के अंदर कि उसके दुश्मनों के वार जो है ना उसकी स्किन क्रॉस ही नहीं कर सके। उनको लगता उन्होंने कोई बड़ा हमला किया, अल्लाह उसको वैसे ही बड़ा कर देता है। तो कहते हैं ना मन तवाज़ लिल्लाही, जो अल्लाह के लिए आजिज़ी अपना के कहता है भाई मैं अपने लिए नहीं अपने कॉज और अपने विजन के लिए चल रहा हूँ, रफा हो, अल्लाह उसे बुलंद कर देता है।
रफा हो गया।
इसके अंदर बड़े इल्मी तबके के लोगों से मुझे तकलीफ भी पहुंची होगी। I have no issue with that.
लेकिन जहाँ से मैं कनेक्ट करना चाह रहा हूँ ना, वो ये है कि जब जब एक जुमला है कि भाई हर दुश्मन की एक कीमत होती है, और साथ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हम उनकी ज़िंदगी में देख रहे हैं ना, तो वो ये नहीं कह रहे कि अगर वो मुझे अप्रोच करता है तो मैं इन टर्म्स पर उसको माफ़ करता हूँ।
हाँ सॉरी,
वहाँ तो ये दिख रहा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बंदे को देख रहे हैं, अगर अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देख रहे हैं कि भाई इज़ रिसोर्सफुल सरदार है, तो उसी दिन ही ऐलान कर देते हैं जो उसके घर में जाएगा उसको माफ़ी है। The फर्स्ट डे
ये सिचु ये सिचुएशन तो आई फतेह मक्का के बाद ना, तो आपको कैसा लगता है हमारा फतेह मक्का हो गया?
जी, फतेह मक्का पे नहीं तो बार्गेनिंग पावर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दिन बहुत स्ट्रांग थी, लेकिन उसके बावजूद इतना बड़ा प्रिविलेज दे रहे हैं।
पॉइंट यहाँ पर ये इज्जत देंगे ना हम, इज्जत तो देते हैं ना आज भी, इज्जत तो मैं तो तुम्हें भी कहा है आज कि कोई भी होगा तुम्हें लगता है हम इज्जत नहीं देंगे।
हम्म,
हाँ अगर हम अगर हमने कभी दिखाया भी है किसी के साथ रखा भी है, मामला तो हिसाब किताब रखें, वो भी उसको अकल समझाने के लिए कर रहे थे कि यार देखो तुम्हारा तो विजन है नहीं कोई, तुम्हारी तो कोई सोच नहीं है, तुमने तो अपने आप को बोना ही रखना है, तुमने तो ग्रो करना नहीं है, तो तुम्हें तो तनकीद करने का शौक होगा ना, तो तुम करो, हमारे साथ भिड़ने का क्या फ़ायदा है?
सही है। हम्म हम्म हम्म
हम तो सारे बिल्कुल एक दिमाग जो है एक फोकस हुआ हुआ एक मंजिल की तरफ, उसकी आड़ के अंदर हम जा रहे हैं, तो वो पूरी एनर्जी अगर तुम्हारी तरफ लग जाएगी तो सोचो तुम्हारा असर क्या होगा।
सही है।
तो क्या एक एक why do you want to fight a passionate man? He has nothing to lose, you have everything to lose. क्योंकि आपने तो इससे ऊपर जाना नहीं है, आपकी कमजोरी है, तो वो वाला हमला करो ना जिसके बाद तुम्हारे में डर ना हो, तो हम तो लगा देंगे, जलाने के लिए तैयार हैं।
सही है। सही है।
तो ऐसे बंदे से क्यों भिड़ रहे हो जो अपने विजन की खातिर एक हिस्ट्री लेके आया हुआ है? और यही मैं औरों को भी इशारतन समझा रहा हूँ कि एक हिस्ट्री लेके जब एक आदमी आए, लड़के क्या मिलेगा आपको उसके साथ? वो अपने विजन के लिए जला लेगा अपने आप को। अल्लाह मकफिनीहिम बिमा शि'ता, तो उससे भिड़ के आप क्या कर लेंगे? उसकी मुखालफत, उसकी तनकीद के ऊपर आपको क्या मिल जाएगा? कुछ भी नहीं मिलेगा। आपको लग रहा है कि आपकी तनकीद से कोई नाइक साहब को फर्क पड़ो? He doesn't give, he doesn't care. उनको वो तो क्या हिला लेंगे आप उनका? अगर आप पूरे मुल्क के भी दरवाजे बंद कर देंगे तो आपको क्या लगता है उनको फर्क पड़ता है?
हम्म,
उनकी वैसे ही पूरी दुनिया में अल्लाह ने तो अल्लाह दुश्मन जिसको जैसे भी दे, दुआ है अल्लाह खानदानी दुश्मन दे, झगड़ा भी हो और अल्लाह करे ना हो, अगर लड़ाई भी तो सीखने को मिले कुछ, जख्म भी ऐसा हो जो इल्म सिखा जाए।
सही है। सही। एक स्ट्रैटेजी पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या कहते हैं, क्या दुश्मनों के अंदर भी रिसोर्स होता है जो आपके काबिल इस्तेमाल हो सकता है?
अगर दफ और शर बिशर ना हो उसूल शरीयत का कि शर को शर से ही, वलाउला दफ उन्ना, वलाउला दफ उल्लाह नासा बाज़हुम बिबाज़, अगर अल्लाह बाज इंसानों को बाज से दफा ना करता तो अल्लाह कहता तो अजीब किस्म के फसादात हो जाते दुनिया में। सो अगर मैं तो कहते हैं ना the enemy of my enemy is my friend, तो ये तो स्ट्रेटजी का पार्ट है कि अगर किसी भी मुखालफत के मुकाबले में एक दूसरी दुश्मनी खड़ी हुई है तो ऑब्वियसली मैं उससे क्यों नहीं बात कर सकता,
हम्म नहीं नहीं, माय क्वेश्चन इज के समथिंग, देखिए लोग तो पागल है ना, लोग तो लोग तो बेवकूफ होते हैं, लड़ रहे हैं।
उसमें रिसोर्स हो सकता है ना। हाँ,
अब आपको बिकॉज दैट्स हाउ मैंने आपको देखा, मैं इसलिए लेके आ रहा हूं कि दुश्मनों की सफों के अंदर भी आप देखते थे यार इसको उड़ाओ, इसको बुलाओ।
मैंने असल में पता है क्या कि एक तो ये रसूल सल्लम की जिंदगी, आप सल्लम की जिंदगी के अंदर सबसे बड़ा करीना ये था कि आप सल्लम ने ये दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा आइज़ल इस्लाम बे अमर बिन हशाम और उमर बिन ख़त्ताब, कि अल्लाह अमर बिन हशाम का नाम अबुल हकम था, द फादर ऑफ विजडम, और खूबसूरत हैंडसम मेल था ये उस टाइम पे, was a very good looking man, represent good representation.
यस,
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि ये मेरे बैरक्स में खड़ा हो, मेरी आइडियोलॉजी की रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूँ। He knows how to talk, he knows how to sell it, and he is respected in Banu Makhzum. And over here is Umar bin Khattab. He is a tall guy, he is a masculine guy, he is a muscular guy. मतलब ही इज हैबत, ही इज, वो कहते हैं ना, वो नॉर्मल भी चल रहे होते थे तो ऐसा लगता था ऊंट पे बैठे।
रॉब।
And Ibn Hisham writes in the history, in the in the Seerah, कि उनके मसल्स ऐसे होते थे कि उनकी कमीजें फंस जाती थी उनके मसल्स के अंदर। That's how he was toned. तो इतना भारी भरकम वॉरियर वाज द रसूल ने दुआ मांगी। एक विजडम का इमाम है और एक मसल का मसल पावर है, डिसीजन पावर है, रेजिलियंस है, तो आपने दोनों के लिए मांगी। तो ये तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा कोशिश करते थे ये मेरी तरफ आ जाए, ये मेरे, क्योंकि जब आप कॉज ओरिएंटेड होते हो ना तो आप बायस ओरिएंटेड नहीं होते।
यस यस। कुछ लोग दुश्मनी में इतने इतने बेवकूफ हो जाते, अंधे हो जाते हैं।
जब आप वो पागल है ना यार, तू एक बात बता मुझे, हम आज भी काम ले सकते हैं उनसे, और तुम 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 तो माइक्रोस में, you are the CEO of the entire organization, you know every micro management happening in Al Midrar.
डेफिनेटली मेरे पास जेडीज रेडी हैं। <laughs> हाँ, या या
तू इन सबको हायर नहीं कर सकता क्या आज? मेरी नहीं मानते, चल तेरे तो रेपुटेशन अच्छी है ना। कितने लोग होते हैं सिस्टम में कि अगर आपके पास एक विजन है, एक प्लान है, एक स्ट्रेटजी है और एक हिस्ट्री है और सीरत है और एक उस्ताद है और एक लीडर है, and you are running the show. एक लीडर भी है मगर एक you are running the show. तो क्या तू इस टाइम पे सबको एक ऑफर नहीं दे सकता? अच्छी
Yeah, that's what I'm saying. I you should be ready to give offer to anyone, चाहे दुश्मनी क्यों ना।
अपने दुश्मन, क्या तू अपने दुश्मन को, क्या मैंने तेरी तरबियत ऐसे नहीं की कि तू अपने दुश्मन से भी कह सकता है यार तेरे मेरा मुखालफत अपनी जगह, इस मसले में आसाद बैठ जाता है, कर सकता है ना, मैंने तुझे सिखाया नहीं।
और हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और ये नबी मना जाए, आपने अभी एग्जाम्पल दी, मैं कह रहा हूँ हमें क्या हो जाता है अपने दुश्मनी के इतने अंधे अंधेरों के अंदर हम इतना अंधे हो जाते हैं कि हमें समझ नहीं आ रहा होता कि भाई यहाँ पर आप बेनिफिट ले सकते हैं।
हाँ, ये एक ये एक ढग किस्म की सती दुश्मनी होती है। असल दुश्मनी वो होती है जिसमें आप अंदर घुस के चीरा लगाते हो अगले।
Yeah.
यानी अगर मुझे किसी से दुश्मनी है और मैंने आई विल गो फॉर, मैं किसी से दुश्मनी करूंगा अगर, तो मैं इस हद तक दुश्मनी करूंगा कि मैं उसका दोस्त बन सकता हूँ। दैट्स प्योर एनमिटी। ये मुनाफ्कत नहीं है। मतलब मैं उसको उस हद तक कर सकता हूँ कि मैं उससे दोस्ती भी कर लूंगा उससे, क्योंकि मुझे अपने मीन्स, मुझे अपने डेस्टिनी तक पहुंचना। ये जो दो दो रुपए की लड़ाइयाँ नहीं होती सड़क के ऊपर, ये दुश्मनियाँ नहीं है, ये तो इमोशनल डिसरप्ट है आपका कि आप हैंडल नहीं कर सकते इन डिफरेंसेस सोसाइटी के अंदर, तो आपने अपने अंदर के किड़ को, बायस को, नेगेटिविटी को निकाल दिया, दो मिनट में सड़कों पे चौकों पे झगड़े कर रहे हैं हम।
हम्म।
ये दुश्मनियां नहीं होती। दुश्मनी वो होती है चलती है, लंबा चलती है।
कुछ ऐसे तरीके हैं आपके पास न्यूट्रलाइज करने के कि जहाँ पर जितना तक आप कर सकते हैं, आपने ज़िंदगी में किया हो आपके एक्सपीरियंस के अंदर।
एंगेज ही नहीं हुआ मैं, उसको खुश रहने दिया उसके पर्सपेक्टिव में।
वो तो आपकी वो लगता है हमें हार है ये तो हमारी।
वो उसको लगता है मेरी हार है, लेकिन हर छः महीने के बाद जब जलवा सामने आता है ना लोगों के किसी भी चीज़ का, तो फिर सर खुजाते होंगे लोग, भाई ये अभी तो मेरे पर्सपेक्टिव पे तो ये जलील हो रहा है, ये अब हाइप कैसे आ गई इसकी लाइफ में।
अच्छा जी, हम्म, छः महीने डिल्यूजनल थे वो एक तरीके से।
So the best revenge you can take and the best strategy towards an enemy is let him be engaged in his lowliness. वो आपको गाली दे रहा है, देने दो। वो आपके खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करना है, करने दो। वो हर जगह पे जाके आपके बारे में मुंह खोल रहा है, जलील कर रहा है, राज दे रहा है आपके, करने दो उसको। वो आपको कॉपी करके अपनी छोटी सी खुड्डी में बैठ के किसी ब्रिज के नीचे उसको लगता है कि वो कुछ बना लेगा बैठ के, करने दो।
हम्म
वो आपको दावत नहीं दे रहे आपका पोटेंशियल मानते हुए और आपसे हल्के लोगों को दावत करने दो। आपके पास जो OEM है ना, ओरिजिनल इंजन इक्विपमेंट मैनेजमेंट और मैन्युफैक्चरिंग का, जो कीप वॉकिंग ऑन दैट. आप जानते हैं वो यूनिकनेस आपके पास है और वो यूनिकनेस एक दिन इन सारे कुओं से बंदे उठा के लाएगी, फिर सो जाएगी। So if anybody believes in belittling me और you और us and downsizing us in their minds and you know and degrading us, it doesn't matter. Eventually अगर वो देखेंगे किसी दिन भी, तो आप देखेंगे वो अपने इर्द गिर्द के लोगों को कभी कायल नहीं कर सकते होंगे जब आपकी तारीफ हो रही होगी। हर बंदे को वो जाके उस तरह नहीं दलील दे सकते जब एक मैसेज की मैसेज उसके गुण गा रही होती। तो काम ऐसा करो कि दुश्मन भी जो है ना उसको सर पकड़ के बैठना पड़ जाए कि नहीं यार, अगर करें ना नाइक साहब के खिलाफ बोले ना कुछ लोग, क्यों नहीं बोल रहे?
हम्म सब एक होके बैठ गए स्टेज पे,
ये ब्रिगेड कहाँ है जो हर किसी को उड़ा रही होती है बैठ के, कहाँ है ये लोग?
या तो खुद बैठ गए या बैठा दिया गया।
नहीं कर सकते ना सर। अब उस पर हाथ डालने का मतलब ये है कि अपनी आवाम भी लूज करेंगे आप।
जी जी
तो अगर आप जेन्युइन है कॉज के साथ तो करें आप वो जो आप हमेशा से करते हैं आए, नहीं होगा।
नहीं, खामोश हैं लोग।
द पॉइंट इज, मैंने कहा है ना, वो काम करो नहीं जिस पे यू टर्न लेना पड़े, ठीक है, उस गली जाओ नहीं जिसका रास्ता पूछना नहीं है। अगर आ गए हैं तो इज्तिहाद और दलेरी के बीच के अंदर courage will always be remembered in history. इज्तिहाद will always be taken as के लेवरेज, लेवरेज लिया।
रुख लेवरेज रुख से हो गया।
सो मेरे ख्याल से इट डजेंट मैटर कोई मैं एंगेज ना हो। वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा वारिज़ु वारिज़, मुंह फेरें, चलते रहें, तकलीफ होगी, लोग कसेंगे, जलील करेंगे, नेसिंग होगी, तनकीद करेंगे, तहकीर होगी, आपको लगेगा आप सबसे ज़्यादा तकलीफ दे आपको ये होगा आपकी तन्हाई। पांच का झुंड वहां बैठा हुआ है, दस का झुंड वहां बैठा हुआ है, पूरी बैतुल्लाह के इर्द गिर्द एक पार्लियामेंट बनी हुई है कुरैश के लोगों की, and they are having fun, और वहाँ पे हर किस्म की अयाशी चल रही है, ग्रुप्स बने हुए हैं, हंस रहे हैं, खेल रहे हैं।
हम्म।
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ ऑल अलोन। तन्हाई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी,
और जो लोग ईमान भी लेके आए हैं उनको बादी और राई कहा जा रहा है, ये गरीब लोग।
तन्हाई है। उस पर भी कहते थे ये ये तो हंसते थे ना वो बैठ, ये आए हैं पीछे, इतनी मेहनत के बाद ये लोग, it's fine. But after 24 years of struggle and 23 years of struggle, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर जब वापस आए थे ना, तो एक लाख से ऊपर का काफिला लेके, आप पूरा अरब लेके आए थे behind one man. Nations were standing behind one man on the same door जहां से उन्होंने उसको बाहर निकाला था। तो ये मजा है ना जिंदगी का।
लेकिन देखिए, हिजरत तो एक अल्लाह ताला की तरफ से फरमान था कि आपने जो है ना अब हिजरत करनी है।
नहीं, वहां से निकालें दुश्मनी थी ना।
लेकिन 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 मुझे यहाँ पे एक सवाल ये है कि देखिए, पहले दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वही आई, वांज़िर अशीरतकल अक़रबीन, आप अपने करीबी घर वालों को, रिश्तेदारों को आप जो हैं वो दावत दें, और उसके बाद रिटेलिएट करती है कौम, एक्सेप्ट नहीं करती, फिर वो सफ़े हस्ती से मिटाने का सोचती है, जुल्म करती है, प्रोसिक्यूशंस पे आते हैं तो दुश्मनी दुश्मन बन जाते हैं। तो वो कौन सा मोमेंट आपको लगता है कि जहां पर आपको लगता है कि दुश्मनी अब इतनी बढ़ गई है कि इसको अब फेस नहीं करना चाहिए, इसको अब यहाँ पर लेवरेज लेकर, टाइम लेकर निकल जाना चाहिए और फिर इंशाल्लाह आएंगे?
देखिए, मैं अभी भी ये समझता हूँ
ये बड़ा सवाल को आप समझ गए ना मैं क्या कह रहा हूँ,
कि हमें यहाँ पर
कब एग्जिट लेकर दोबारा आना है आपने, रीइंफोर्समेंट करके अल्लाह लाएगा, लेकिन कब वो एग्जिट लेना चाहिए कि
हाँ, आप नहीं लाएंगे, अल्लाह लाएगा। एक कॉलेज ने एक कॉलेज एक कॉलेज ने मुझे रेस्टिकेट किया था ना फर्स्ट ईयर में,
कहते हैं ना मुखालफत ज्यादा गर्म हो जाती है। हम्म जी,
तो मेरे वालिद साहब ने बड़ा प्लीड किया था उनको, तो मेरी लड़ाई हो गई थी वहाँ पर। मैं खोल देता हूँ बात यहाँ पर, कोई मसला नहीं, नाम तो मैं कभी भी नहीं लूँगा।
नाम ना लीजिएगा। जी जी, या
I have never taken names, it's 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 not my manhaj to take names.
या
तो बड़ी बेइज्जती थी, बड़ा हिसाब किताब था। अल्लाह की एक सुन्नत है ये कि अल्लाह ने ये 360 घुमाएगा वहाँ पे। So if that happened in 97, तो Huzaifa took me to that college. उन्होंने अप्रोच किया कि हम इनका लेक्चर कराना चाहते हैं, लेकिन कभी कभी गलती से तारीख के नामों से ऐसा मेरा नाम गायब हुआ, उन्हें खुद नहीं पता था कि उस कॉलेज के सबसे पहले रेस्टिकेट को वो एक motivational सेशन देने के लिए बुलवा रहे हैं।
हम्म
ये बैठ के हंस रहा है पीछे बैठ के। हुज़ैफा कब गए थे हम लोग?
एटीन अठारह।
अठारह उन्नीस में हम गए, तो मेरे ख्याल से बीस साल लगे मुझे। अब आप ये मत समझिएगा किसी बॉलीवुड मूवी की स्टोरी है, ये पीछे बैठा हुआ।
हम्म
तो वहाँ मैं लेक्चर दे रहा था, तो I was giving my lecture and in the middle of it मुझे चढ़ी कि मैं करूँ बात, तंग करूँ इनको। तो कुछ पुराने दौर की बाकियात वहाँ मौजूद थी, टीचर्स थे वहाँ पे। तो मैंने वहाँ पे खोल दी बात कि यकीन की बात करनी है ना, तो ये यकीन देखो, इसी कॉलेज से मुझे रेस्टिकेट किया गया था कराची के अंदर, और आज यहीं पे खड़ा होके इनको खुद नहीं पता, मुझे ही बुला लिया इन्होंने यहाँ पे लेक्चर देने के लिए। मैंने कहा तन्हाई भी ऐसी अपनाओ, खामोशियाँ भी ऐसी अपनाओ कि इतना वजूद तुम्हारा ख़त्म हो जाए कि तुम्हें बुलाते वक्त भी उन्हें याद ना हो कि यूसुफ जो है ना इस टाइम पर मिस्र का बादशाह बन चुका है। तो याद भी नहीं था उनको कि जब वो अनाज लेने के लिए आए थे, उनको ये नहीं पता था कि बीस साल पहले की हुई करनी सामने बैठी हुई है, और अब फाइनेंस मिनिस्टर है पूरे रीजन का, वो पूरे नॉर्दर्न अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का किंग है वो। उसके हुक्म के ऊपर पचास हजार इलाकों में गल्ला जाता है। तो जिसके साथ वो कुएं में की थी ना कभी, वो बैठा हुआ सामने, भूल जाता है आदमी। इतने भूल चुके थे कि जब वो प्याला पकड़ा गया तो कह दिया इसके तो भाई ने भी पहले चोरी की हुई है।
हम्म।
इतने भूले हुए थे कि that's in front of you. तो this is how it is. अल्लाह ताला हमेशा आपको उन बस्तियों में लेके जाएगा जहां से कभी ना आपने निकाला होगा, लेकिन वो आएगा। हाँ, और उस वक्त भी सुन्नत हमेशा बड़े लोगों की और अंबिया की रही है, आपने ज़र्फ दिखाना है। You have to show grace over there कि नहीं जी अल्हम्दुलिल्लाह हम इज्जत करते हैं। तो हम भी आज किसी से भी मुलाकात होगी क्या,
नहीं, पहले सब्र दिखाकर एग्जिट ले लेना है। अगर आपको लग रहा है कि पानी पानी गुजर गया है,
आप अपनी ज़िंदगी फतह, आप अपनी ज़िंदगी की फतूहात और अपना स्ट्रगल करते रहें। वो कुएं और वो बस्तियां जहां से आपका जीना तंग किया गया था वहां अल्लाह लेके जाएगा, आप नहीं जाएंगे वहां। वो अल्लाह की एक सुन्नत है, ये होगा। जिस घर से आप निकाले गए थे उस घर को अल्लाह आपको दिलवाएगा एक दिन।
बिकॉज समटाइम्स
ये तो मैंने अभी देखा है, अभी सामने मेरे को लिखा हुआ आया था, कोई इंडियन एक्टर एक्टर है, उसका बाप जिस होटल में जॉब करता था ना एज अ वेटर, उसने तीन होटल खरीदे हैं अभी वो। आई जस्ट हर्ड एक सामने मेरे लिखी हुई क्लिप वो आ गई, वो हेड हेडिंग आ गई सामने। ये तो अल्लाह इंसान मुसलमानों की नहीं, इंसानियत के साथ अल्लाह का ये रवैया रहा है, ये सुन्नत रही है कि जिधर से आपको निकाला गया ना वही वही आपको एक दिन कहेंगे कि तुम खरीद लो, या वहां पर उनको ऐसे फंसाएंगे कि वो बिकेगा नहीं। तो एक घर से हमारे किसी बड़े को निकाला गया था, तो जब कराची के अंदर वहाँ हालात ख़राब हुए ना, तो वो घर बेचने के लिए वो तरसते थे, इतने बुरे हालात थे उस इलाके, वो घर नहीं बिकता था। तो कभी अल्लाह वहाँ पे ऐसा फंसाएगा आपको कि वो बस्ती अजाब बन जाएगी, या कभी कभी आपका उस बस्ती में आना लाजिम होगा। और ये हमेशा से हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप देख लें, मक्का आपको इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, so this is going to happen.
लेकिन ऑब्वियसली
लेकिन आप अपनी डगर पे चलें।
ठीक है।
आप अपनी डगर पे चलें, आप चलें, और दुश्मनियां जो आपके साथ रही हैं मीनवाइल वो रहेंगी। अच्छा, ये भी आप समझें कि ये, ये जिन लोगों की भी चल रही हैं ये दायमी नहीं है। असल प्रॉब्लम वो है जो दायमी दुश्मन है आपका, और वो इंसान नहीं है।
The greatest rivalry,
The greatest rivalry, शैतान है वो। ये सब बच्चे हैं। हाँ, इनमें जो मिनल जिन्नती व नास हैं वो होंगे अपने, लेकिन असल दायमी दुश्मन आपका वो है जो कुफर पे खड़ा हुआ है, जो इबलीस है। ये तो आपसे इसलिए ऑफेंड हुए हैं क्योंकि या आपकी गलतियां हैं, या आपने इनसिक्योर कर दिया है, या आपने अल्फाज से इस्तेमाल नहीं किया, या आपने हैंडल ठीक नहीं किया, या उनके दिल का इतना कद नहीं था कि वो आपकी कमजोर हालतों में आपको एक्सेप्ट कर पाए। तो ये एक्सेप्टेबिलिटी इश्यूज की लड़ाई है। तो कहा था ना इसने, अबू जहल ने, कि भाई हमारी और बनु हाशिम की सदियों से चलती आ रही है। ये पीछे से तीन खानदान थे बड़े, काब के, मेरे ख्याल से काब के थे, ये मैं नाम भूल गया उसका, काब नहीं था। ये तीन खानदान जो है ना, बनी अब्दुद्दार, ये बेटे हैं ना, ये बनी बनु मखजूम और बनी हाशिम, ये मैं क्या कल्ब, कल्ब के ये की औलादें हैं ये सारी।
कल्ब,
ये पूरा जो शजरा है आपसे अदनान से लेके जो नीचे तक आ, तो लग गई आपस में, सदियों से चलती आ रही है इनकी। उसमें हाशिम भी हैं, अब्दुल मुत्तलिब भी हैं, ये सारा चलता आ रहा है वहां से। तो वो कहते हैं यार सारे प्रिविलेजेस के अंदर बनु अब्दुद्दार जो है वो बनु अब्दुद्दार की भी बड़ी लगती है इनसे। तो ये जो हजरे अस्वद का जो झगड़ा हुआ था इसी पे था ना भाई कि आसमान से अगर पत्थर आया तो भाई हमारा ट्राइब ओन करेगा।
सही है,
वो कह रहे भाई तुसी कित्थों, असी चौधरी हैं, असी करांगे। तो वहां से बनु मखजूम ने कहा आप दोनों खाते में नहीं, बनु मखजूम will lead. अब खालिद बिन वलीद बनु मखजूम है, अबू जहल बनु मखजूम है, और ये आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे ताया अब्बास अबू तालिब ये सारे बनु हाशिम है।
अच्छा,
फिर बनी अब्दुद्दार के अंदर ये आते हैं आपके, बहरहाल मुझे नाम नहीं याद आ रहा। तो ये झगड़ा पड़ गया वहां पर। उन्होंने कहा भाई सुबह जो सबसे पहले हरम में एंटर होगा वो वो सेटल कराएगा। तो वहां भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी शान है, आपने क्या आर्बिट्री आर्बिट्रेशन दिखाई है, चादर दी, तीनों के हाथ में रखा, तीनों को हाथ लगवा दिया, तीनों बड़े हो गए। नाक का मसला था ना। तो उन्होंने यही कहा था ना भाई हर मसले के अंदर बनु हाशिम चौधरी हैं, हाजियों को हाजियों को सर्विस करने का जो बेड़ा जिसके पास होता है ना उसकी रिस्पेक्ट पूरे अरब में थी, बनु हाशिम।
सही है,
तो इस तरह उन्होंने कहा था भैया सब कुछ तो इनका चल रहा था, नबूवत इनको मिल जाए ये मैं, ये मेरी नाक नहीं पड़ती, this is it, we can't take it. तो वो अब्दी दुश्मनी थी, बड़ी किड़ थी उनकी। जब बनी इसराइल की भी यही किड़ है, लेकिन डिफरेंट थोड़ा सी नौयत की थी। बनी इसराइल ने कहा, यहूदियों ने कहा, इन्होंने कहा क्योंकि हम हमेशा से डिप्राइव्ड हैं, अबू जहल की दुश्मनी की हम हमेशा से डिप्राइव्ड रहे बनु मखजूम, तो अब हम कम से कम नबूवत के एस्पेक्ट के अंदर जो है ना बनु हाशिम को एक्सेप्ट नहीं कर सकते। बाकी बहुत कुछ बर्दाश्त किया हमने, ये नहीं हो सकता। इवन कि आप देखें कि जब अब्दुल मुत्तलिब ने वो मन्नत मांगी थी कि मैं एक बेटा कुर्बान करूंगा, वो सारे मामले के अंदर भी जो है ना उधर भी देखें तो कोई बनु मखजूम का एक मामला आता है, वो फिर वहां से डिसोरिएंट होते हैं कि बनु हाशिम की बात हमेशा मानी जाती है, जमजम मिल रहा है, अबू तालिब को मिल रहा है।
जी।
ये हाशिम जो लफ्ज है हशम से निकला है, it means जो सूप में ब्रेड को क्रम्स बना के आप डालते हैं ना, इस प्रोसेस को हशमा कहते हैं आप। तो क्योंकि ही इंट्रोड्यूस सूप,
आप सीरत का कोर्स कराए ना चाहिए आप,
हाँ तो कराएंगे सीरत तो तुम लोग तुम लोग लॉन्च करो, हम पढ़ा देंगे इंशाल्लाह। तो हशम जो था वहां से हाशिम नाम हो गया इनका। वैसे तो इनका नाम मेरे ख्याल से शैबा था क्योंकि इनके कुछ बाल सफेद थे जो अब्दुल मुत्तलिब के वालिद थे।
अब क्योंकि लोग जो है ना सीरत पढ़ाते हैं वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मैदान में और सर
नहीं नहीं, आप सीरत अगर आप पढ़ेंगे तो हम देखें, अगर हमने राज खोल दिया तो ये भी कॉपी हो जाएगा। <coughs> हम पढ़ाएंगे सीरत इंशाअल्लाह ताला, जहां से सीरत का हक है। और सीरत जो है ना वो मक्के से शुरू नहीं होती आप वसल्लम की। आप वसल्लम की सीरत शुरू होती है बहुत कहीं दूर दराज के कहीं इलाकों से आप वसल्लम का शजरा जुड़ता है, वहां से लेके आएंगे कहानी। ये पूरी जेनेटिक्स ऐसे नहीं आई।
ज़बरदस्त।
<clears throat> जिन्हें अहले बैत अहले बैत करने का शौक है तो हम शजरा शजरा आगे की तरफ ले जाने का तो शौक है, अच्छी बात है, शजरा पीछे भी लेके चलते हैं ना, कहाँ गया हुआ है, तो पीछे से शजरा लेके आएंगे ना कि आप वसल्लम की जात जो है वो कहाँ से जुड़ी हुई है पीछे से।
हम्म।
तो बहरहाल इसको बात को मैं शॉर्ट शॉर्ट डाउन करूंगा यहां पर। तो ये आ, ये मैं वो नुक्ता भूल गया जो बनु हाशिम के साथ मेरा नाक का मसला था, नाक का मसला था।
नाक का मसला था,
बनी इसराइल का मसला ये था, नहीं दे वर लाइक, वो कहते थे हम डिप्राइव्ड हैं तो इसको ये वाला प्रिविलेज नहीं खाने देंगे, और वो अंडर प्रिविलेज थे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनु हाशिम में पैदा होना उनके लिए बहुत ज्यादा ओवर प्रिविलेज हो गया,
सही है, सही।
और बनी इसराइल ओवर प्रिविलेज थे और उन्होंने कहा कि इतनी अंडर प्रिविलेज कम्युनिटी में नबी आ जाए ये हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते।
और वो
उनकी तो डोमेन ही डिफरेंट थी। वो कहते हैं ना वो चौड़े में हसद खा गए, नफरत थी उनको। तो इनको ये हमसे सवाल पूछने आते थे, किताब क्या है, उसूल क्या है, फ़िका क्या है, अखलाक क्या है। इनका आदमी आके अब हमें बताएगा कि मूसा अलैहिस्सलाम की डॉक्ट्रिन में क्या लिखा हुआ है, और हमारी किताबों में जो फैब्रिकेशन हुई है ये पॉइंट कर रहे हैं, इल्ला अमानी, ये बताएगा कि हमारे उलमा गलत हैं, हमारा शजरा गलत है, हमारी किताबें गलत हैं, उसके उसूल फ़िक उसूल फ़िक गलत है, इंजील, उसूल इंजील जो लिखे हुए हैं, कवायदुल इंजील गलत है, ये बताएंगे अब हम पे।
हाँ, अल्लाह अकबर,
तो आप सबने डोमेन क्लेम कर दी ना वहां पर। इनकी इन, बनी इसराइल पे वैसे होना चाहिए the forty the forty mischievousness of of Bani Israel.
इंशाल्लाह वो मखजूब इंशाल्लाह पूरा करेंगे हम। या
तो आप देख लो किड़ रही यहूदियों, लेकिन यहूदी मुशरिक और पेगन से ज़्यादा ख़तरनाक था। उसने किड़ पाल के रखी, उसने इतनी किड़ पाल के रखी कि वो खैबर से डिफीट होने के बाद भी आप देख लें आज भी दुनिया में सर्वाइव किया उसने। उसने अपने मुख्तलिफ रूट्स लिए, वो अपनी डगर पे चलता रहा चलता रहा, उसने बर्दाश्त किया, उसने सब्र किया, उसने मारे खाई, उसने मुख्तलिफ इस्लामी हुकूमतें देखी और उसने कहीं पंद्रह चौदह सौ साल बाद जाके उसने स्टेट बना लिया अपना। मुशरिक जो था वो छोटा दुश्मन था, तो वही मक्के में ख़त्म हो गया, उसके बाद कभी खड़ा ही नहीं हुआ। और ये अल्फाज क्या कि हिजाज के अंदर कभी भी गैरुल्लाह की इबादत नहीं हो सकती, तो हिजाज पाक हो गया। लेकिन यहूदियत जो थी वो क्योंकि पुराने मंजे हुए ख़ानदानी दुश्मन थे, वो चलते ले, वो आज तक चलते आ रहे हैं।
सही।
और देख लें उन्होंने अपना कितने सालों के बाद जाके अपनी किड निकाली है, ये कितना बंदा शहीद कर दिया उन्होंने। तो डिपेंड्स ऑन the enmity ना, कि इनकी एनिमिटी बड़ी है, इनकी खार बड़ी है आपके साथ।
अच्छा शेख, ये तो काफ़ी बातें हो गई स्ट्रैटेजी बेस्ड और क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन थोड़े दिल की बात कर लेते हैं क्योंकि इसका एक डायरेक्ट इम्पैक्ट है इंसान के दिल के ऊपर। कहते हैं, आप कहते हैं कलेजा बड़ा होना चाहिए, बल्कि <clears throat> जब हम इस फील्ड के अंदर आए भी थे, आपने बताया था कि एक आलिम दीन आप उनसे मिले और आपने उनसे नसीहत मांगी तो उन्होंने कहा इस फील्ड में काम कर रहे हो ज़रा दिल बड़ा रखना, ठीक है।
हाँ। हाँ,
तो क्यों?
एक आदमी उनकी बेइज्जती करने की कोशिश कर रहा था मस्जिद में।
अच्छा,
मैंने उनसे जाके अकेले में पूछा था आपने इतनी हिम्मत कैसे दिखा दी, मेरा दिल कर रहा था मैं इसका मुंह तोड़ दूं।
हम्म,
मैं तो नया नया था ना, मुझे तो समझ नहीं थी इतनी। तो उन्होंने कहा था कि दीन के काम में काम करना है ना, दिल बड़ा रखना, लोग मारते बहुत हैं इसमें। Go ahead.
तो ये आ, कैसे सरवाइव किस तरह करता है?
लेकिन मैं सिर्फ दीन की नहीं, मैं तो एक नॉर्मल बात कर रहा हूँ, हर आदमी की हो सकती, सिर्फ एक दीनदार आदमी की दुश्मनी थोड़ी है, हर आदमी की दुश्मनी हो सकती है।
सही, हर हर किसी की अपनी स्टोरी है। हाँ हाँ, हर किसी की अपनी स्टोरी है, कारोबारी लोगों की अपनी है और फैमिली वालों की अपनी है, फैमिलीज के अंदर है, दीन आपके करियर्स में है, कॉर्पोरेट पॉलिटिक्स है, वहाँ पर दुश्मनियाँ हैं, लोग आपको कट थ्रोट कंपटीशन है।
बहुत ज़्यादा
तो ये आदमी, इसका स्ट्रेस, स्ट्रेस नहीं सही वक्त होगा, लफ्ज होगा जख्म, दुश्मनों के अल्फाज या दुश्मनों की तनकीदें, दुश्मनों की बार बार नेसेंग या फिर उनका आपको ट्रॉमेटाइज करना, आपको ब्लैकमेल करना, ये ए, एक जिंदगी इसके अंदर कैसे चलती है स्मूथली?
टोल है।
हाँ, कैसे चलती है ये?
देखें तकलीफ तो इतनी है कि कलेजा फट जाए आदमी का।
और देखें खुलिकल इंसान ज़ईफ़ है, इंसान को अल्लाह ने माचो मैन नहीं बनाया कोई बहुत बड़ा सुपरमैन आप दिखा दें, अल्लाह ने इंसान को कमज़ोर बनाया।
हाँ।
Your heart it pains, you know, it it pains badly, घबरा जाता है वो। हत्ता इज़ इस्तयअसर रसुल वज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू, कुरान की आयत है। हत्ता यकुल रसूल वल्लज़ीना आमनु माहू मता नसरुल्लाह,
कब आएगी,
कब आएगी मदद, कब आएगी? रसूलों के साथ की फ़ौजों ने बोल दिया, घबराहट इतनी हो जाती है आदमी को। इवन के बनु कुरैज़ा ने जब पीछे से गद्दारी की खंदक की जंग में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was heart broken, badly heart broken.
या फिर दुश्मनी बहुत बड़ा आ जाए, हजार और तीन सौ या
तीन सौ हज़ार हैं आप देख।
मैग्नीट्यूड के अंदर ही बड़ा हो, कोई आपके छोटे से बिजनेस को मल्टीनेशनल खाने आ जाए, या घर की सारी फौजें आपके खिलाफ हो जाए।
आप ये सोचें, आप ये सोचें कि जिसको आपने अपने करीब किया हो, दिल दिया हो, जिससे आपने अपनी बड़ी गहरी बातें दिल की शेयर की हो, वक्त गुजारा हो और अहद व पैमान की हो जिसके साथ आप, और आपने बगैर लेयर के लाइफ गुजारी हो उसके साथ, वो आप पर हमला करे इस सोच के साथ कि आपकी कमज़ोरियों को मार्केट के अंदर आपका, अच्छा फिर आपका एक मिजाज भी हो, हम आप हर किसी के आगे झुकने वाला एटीट्यूड नहीं है, डीएनए ही नहीं है, मगर आपने किसी से दिल लगाया हुआ है, उससे दोस्ती लगाई हुई है, या उसको बड़ा माना है और उस, उसकी पैरवी की है आपने, और जब वो आपसे इख्तलाफ कर रहे हैं या वो आपसे परेशान हुए हैं या आपसे डिस्टर्ब्ड हो गए, तो वो आप पे वार कर रहे हैं वो वाला उन राजों को खोलने का जो किसी तन्हा रातों में आपने बड़े सेंसिटिव मोमेंट्स में उसको दिए हों, और वो पब्लिक में लाए उसको, और वो उसको नशर करे सबके सामने, या वो अपनी पावर को यूज़ करे आपको उस फील्ड से बाहर करने की। मैंने जब मूसा अलैहिस्सलाम का ये वाक़या सुना था ना कि जब वो वापस फ़िरौन के पास गए दावत देने के लिए और इस इंडस्ट्री के अंदर अपनी जगह बनाने के लिए कि मैं इस जानरे को हिट करने जा रहा हूं कि तुम बनी इसराइल को आज़ाद करोगे, अब ये आवाज़ उठाई और उन्होंने जो पहला बात आगे से की ना कि यहीं का खाया तुमने, यहीं पले हो तुम किब्तियों में, और आज उसी किब्त के खिलाफ तुमने आवाज़ उठाई है जिसने तुम्हें जगह दी, इज्जत दी, मकाम दिया।
तो ये पावर जब आपको दबाती है ना कि जिन्होंने पाला होता है आपको, जिन्होंने आपको पाला होता है, वो पावर जब आपको मारती है ना, वो जख्म ही कुछ और होता है। वो दर्द ऐसा होता है कि आपको डर इतना होगा आपके अंदर कि इनको तो मेरे बारे में सब पता है, ये तो मेरा कुछ भी लीक कर सकते हैं, सारी फाइल्स हैं इनके पास।
सारी लॉग फाइल्स हैं उनके,
तो बड़ा प्रेशर है ये। आप जिसे क्या एहसान का प्रेशर बड़ा है, वैसे भी प्रेशर बड़ा है,
और एहसान भी होता है एक, अगर इंसान गैरतमंद है तो उसका उसका प्रेशर भी है,
और घमंड भी अगलों को इस बात का होता है कि इसको तो क्रश करने की ये क्या चीज़ है ये। लेकिन यही तो अल्लाह का निज़ाम है कि अल्लाह बचाता है। उन्हीं पचास हज़ार बच्चों के कत्ल में मूसा को बचाया अल्लाह ने। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को कहा कि
बाद है इसको।
put him in the basket and नील के साथ साथ जहाँ नील जाता है इसको जाने दो, दरियाए नील। अल्लाह वो बहन साथ चलती गई, माँ साथ चलती गई, और वो कैस्केट जो वो छोटा सा जो क्रेडल था वो फिरौन के घर की औरतों के पास ही चला गया। उन्होंने तरकीब चली, अल्लाह ने अपनी तरकीब चली, बचाता है अल्लाह। लेकिन द वॉक इज देयर, वो जिंदगी जिसमें वो वो कहते हैं ना आग का दरिया हो और डूब के जाना हो आपने, और वॉकिंग अलोन। तो कायनात भी देख रही होती है, जैसे कायनात नजरें उसी पे करती है जो सबसे हट के चल रहा होता है। और लोग जो हैं वो आए दिन आपकी वीकनेसेस के ऊपर फीड ऑन कर रहे होते हैं। रोज एक लजना बैठती है कि भाई आज इसकी इस कमजोरी पे वार करते हैं, आज यहाँ गोली चलाते हैं, आज ये बदनामी इसकी लेके आते हैं, आज इस पे ये प्रोपेगेंडा करते हैं। आप सोचें कि हज का जब मौका होता था और जो एंट्री गेट थी मक्के में एंटर होने की, तो वहाँ पे कुरैश ने लोग अलॉट किए हुए थे शहर के अंदर अपनी एजेंसी के, कि जैसे ही कोई नया ताजिर नए इलाके के कोई भी ट्राइब आए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पहले ही इन्फॉर्म कर देना कि ये इस तरह का एक शख्स है और इसके साथ ये मसाइल हैं और ये ज़हनी लिहाज से और लिहाज से, नऊज़ुबिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तो इनकी बात नहीं सुनना, थोड़ा सा ज़रा बंदा ठीक नहीं है ये। तो उन्होंने तो मार्कर्स सेट किए हुए थे, they were things marked against him. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जगह भी नहीं बना पाते थे वहाँ पे। फिर ताइफ देख लें आप कि मैं बातचीत करने गया, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माइंडसेट से सोच रहा हूँ, मैं सफ़र करके आया, किसी को बता के भी नहीं आया। अब मक्के से निकल रहा हूँ तो अमान भी ख़त्म हो गई मेरी। ये रूल होता था वहाँ पे, सीरा में पढ़ेंगे कभी कि if you if you go outside the city then Aman, you have to find a new अमान। तो क्योंकि आप रूल तोड़ के वहाँ से, उनका रूल तोड़ के एश्योरेंस नहीं थी, आप तोड़ के वहाँ से जब आप गए तो वो खुद ही ऑफ ऑफलाइन हो गई थी।
एश्योरेंस नहीं है सिक्योरिटी का आपको। हम्म।
उन्होंने तीन ने जो कवरेज नहीं है, वापसी की कवरेज नहीं है।
कवरेज नहीं है उस सिक्योरिटी।
तो आप वहाँ पहुंचे हैं तो वो तीन भाई थे जो ताइफ के बादशाह थे या रूलर थे या चीफ थे, वो जो तहकीर अमेज़ अल्फाज उन्होंने बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हार्ट ब्रेकिंग। अब आप वापस जा रहे हैं तो उन्होंने एक वापस जाते हुए कुरैश को एक गिफ्ट देना चाहा कि हम तुम्हारे जो एक अंदर की हस्ती है जो तुम्हारे खिलाफ खड़ी है, हम तुम्हें तोहफे में खून देते हैं उसका। फिर उन्होंने बच्चे हायर करके, गुंडे हायर करके जो पथराव किया है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदा, lot of pain I would say. So even रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सदियां गुजर गई, वक्त गुजर गया, तो आपको अम्मा आयशा ने पूछा आपसे कभी, what was the hardest day on your life हबीबी? तो आपने कहा कि Taif was the hardest day on my life, you know, it's very hard. मेरे ख्याल से मैं अगर पूछूं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अगर कोई मुझसे आज पूछ कि अगर कोई सवाल आपको पूछना हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो आप क्या अपनी ज़िंदगी में पूछेंगे? So I would always ask him के what made you so great, you know, how did you how did you do it as a human being, आपने कैसे किया ये, मतलब क्या चीज़ चलाती रही आपको? यूनुस अलैहिस्सलाम आपके भाई हैं। अगर मैं साथ रसूल सल्लम की, मुझ फ़कीर की, मुझ गरीब की, मुझ मिट्टी की कभी मुलाकात, अल्लाह मुझे नसीब करे उनका दीदार हौज़ कौसर पे। आपके भाई हैं यूनुस अलैहिस्सलाम, वो कौम से नाराज़ हो गए। बाज़ अम्बिया जो हैं उन्हें सपोर्ट ही नहीं मिली फॉलोअर्स की। नूह अलैहिस्सलाम के सत्रह लोग हैं और पूरी ज़िंदगी नौ सौ पचास साल का एक स्ट्रगल है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया है। समूद जो है वो सालेह अलैहिस्सलाम के नौ गुंडे आए, बदमाश आए कत्ल करने के लिए। So but some at some place अल्लाह ने कुछ नबियों को कहा कि आप सुबह के सुबह निकल जाएं और पीछे मुड़ के मत देखिएगा, अब हम आपकी कौम को हलाक कर देंगे। तो एक अंदर रिलीफ हो जाता होगा शायद कि मैं तो नहीं चाहता था ये बर्बाद हो, लेकिन अल्लाह ने हक को जीत दी, वो हलाक हो गए और हक बच गया।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज हैड टू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र पे चले, आपने एक सफ़र तय किया। So I always wanted to ask him, आपका दिल जो है वो इतना ज़ख्मी किया है इन्होंने, वेंट थ्रू अ प्रोसेस। अच्छा, उनसे एक स्पेसिफिक जानरे में काम लिया अल्लाह ने। आप अगर उन्होंने पांच फैकल्टीज पे काम किया तो आपने पांच सौ फैकल्टी स्टैब्लिश की। अगर ला नुफर्रिकु बैन अहद मिन रुसुली, अगरचे हम किसी नबी में तफरीक नहीं करते, मगर जिन फैकल्टीज़ को अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू स्टैब्लिश किया वो माजी में किसी नबी के पास नहीं है, मूसा के पास भी नहीं है अलैहि सलातु वस्सलाम। तो इतनी फैकल्टीज़ के अंदर अपना लोहा मनवाने के अंदर जो चीरा आपको लगा होगा, जो खून आपका बहा होगा, जो स्ट्रेस आपने लिया होगा, जो तनकीद आपने बर्दाश्त की होगी, और जो मनो सलवे का इंतज़ार आपने किया होगा, और जो सब्र आपने किया होगा, और जो खामोशी अपनाई होगी, और जो मतलब आपसे मेरा एक यही सवाल है कि पंद्रह दिन तक जब वही आपके लिए रुकी, जब रुक गई वही, और घर के बाहर एक सवाल खड़ा हुआ है कि अगर आप सच्चे नबी हैं तो ये तीन सवालों का जवाब दे दें, हम मैंडेट दे देंगे कि आप हक पर हैं, और पंद्रह दिन तक वही नहीं आ रही आप, मतलब how how did you take it, you know? मेरा तो सबसे इंप्रेशन यही है कि आप वसल्लम को क्या चीज़ ने खड़ा रखा, मतलब हक है, मानते हैं हम हक है, हमें भी पता हक है, इंसानी तकाजे से कुल इन्नमा अना बशरुम मिसलुकुम यूहा से मैं पूछना चाहूँगा कि आप हैं तो इंसान ही ना,
क्या अल्लाह ताला ये भी तो कह रहा है वलक़द नअलमु अन्ना युदीकु सदर, कि दिल आपका तंग होता है इनकी बातों से।
ना का यूजी को सजा, क्या चीज़ थी वो? हाँ, तंग होता
देखिए जब आप ये कहते हैं ना कि आप सुप, आप सुपर हीरो हैं तो आपको कोई आप आप अफेक्ट नहीं होता या आपको फर्क नहीं पड़ता, तो ये मेरे ख्याल से एक तौहीन है।
है, ऐसी बात, ऐसी बात नहीं, तौहीन है, बल्कि
आज भी कोई कामयाब आदमी है, he has been through something in life और स्ट्रगल से गुजरा है, परेशानी से गुजरा है, बोले यार आप तो प्रिविलेज थे ना, आप कर सकते हैं, आपको भी बोला होगा यार आप तो आप कितना उसका दिल टूट जाता है, उसको नहीं पता उन रातों का जो मैंने गुजारी है।
गलत है, गलत है ये। एक और जुमला भी बड़ा हर्टफुल होता है कि जब आप अपनी कोई पेन रखो तो अगला के अगले के साथ भी तो हो रही है।
हम्म,
That's also very hurting. मैं यूनिक हूँ अपने पेन में, ठीक है, उसका भी पेन होगा, लेकिन मेरी यूनिकनेस को क्यों उड़ा रहे हैं आप?
हम्म,
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेन को आप नॉर्मलाइज क्यों कर रहे हैं? कुछ लोग उसको एक आम आदमी का पेन क्यों कर रहे हैं और कुछ वो लोग उसको एक फरिश्ते का पेन क्यों कर रहे हैं? वो रसूलुल्लाह का पेन है एज अ ह्यूमन बीइंग।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
आप सबको तकलीफ हुई है यार, and how did he manage, he managed out of it. तो I think मैंने बड़ा तलाश करने की कोशिश की कि what keeps you going on, you know. मुझे एक रात याद है कि इतना सख्त हालात थे ज़िंदगी के कि मुझे ऐसा लगता था ये बादल हटेंगे कभी है, मतलब इतनी ज़्यादा कंजेशन थी मेरी लाइफ में, इतना मार रहे थे लोग मुझे, और मतलब अपने हाथ से लगाए हुए पौधे जो हैं वो जहर पिला रहे हों आपको। तो I was I was so choked, you know. वो रात जो थी ना, मैं सोने के लिए लेटता था तो माइंड अपने डिफेंस के अंदर और उस डर और डिफेंस के अंदर इतना घबराया हुआ था कि मैं लेटता था तो मेरा प्री कॉन्शियस माइंड ना मुझे झटके से उठा देता था, और मेरी बॉडी और मेरा आंखें मैं बंद करता था लेकिन मेरा माइंड नहीं सो पा रहा था। तो मुझे आज भी याद है, मुझे इतनी ज़्यादा एंग्जाइटी हुई थी इस टाइम पर। एंग्जाइटी वर्ड नेगेटिवली लोग ले लेते हैं, ये टेम्परेरी हो जाती है कभी कभी, घबराहट है।
फेज है,
तो मुझे आज भी याद है, एक डॉक्टर ने मुझे एल्प लिख के दी, आप एल्प ले लें। मैंने कहा यार मैं लोगों को अकीदा पढ़ाता हूँ तौहीद का, कि वमन यतवक्कल अलल्लाह फ़हुव हस्बुहु, और आप मुझे कह रहे हैं मैं गोली खा लूँ, मेरे पास तो अल्लाह का दीन है, दो एक मुसल्ला है, मैं क्या पढ़ाऊँगा मार्केट के अंदर अगर मुझे ही अपनी एंक्शियसनेस को ख़त्म करने के लिए एंटी डिप्रेसेंट दे रहे हैं आप, एंटी एंग्जाइटी दे रहे हैं आप। मैं कहा नो, इतना प्रेशर था मेरे ऊपर, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे इतना ज़्यादा, तो my heart was pounding and palpitating that day. मेरा दिल की धड़कन तेज़, मैं सोया नहीं जाता था। <clears throat> तो बड़ी सख्त रात थी वो। तो मैं तो मैं ये समझता हूँ कि what keeps you going on is कि एक तो मैंने कहा कि भाई ठीक है, मैं आदमी ठीक नहीं हूँ, गलतियाँ भी मैंने बहुत की होंगी और थोड़ा होगा मेरे मिजाज में, एटीट्यूड में कि पब्लिक की हट जाती है उससे, people get tripped off, I might have over spoken somewhere, I might have over acted, I might have over expressed, but my heart knew in the core कि यार मैं अपने कॉज से सिंसियर हूँ और मैं, मेरी स्ट्रैटेजी गलत हो सकती है, मेरा बिहेवियर गलत हो सकता है, लेकिन मेरी नीयत ठीक है। मैं एक आम इंसान को वो आतिफ नहीं बनने देना चाह रहा जो वो अमेरिका से आने के बाद और उससे पहले की ज़िंदगी में जिस हाल तक वो पहुंच गया था। ये है मेरा विजन कि मैं दूसरा आतिफ अपनी कैपेसिटी में नहीं बनने दूंगा। आ, मैं पहले ना अपनी लाइफ स्टोरी सुनाता था मस्जिदों में। एक आदमी ने डिफेंस फेज सेवन ने मुझे इतना जलील किया उसके ऊपर, वो देना उसके बाद तलात का podcast, उससे तक मैंने कहानी नहीं खोली। मतलब मैं ऐसा आदमी हूँ कि जब मुझे लग जाए ना तो मैं इस तरह खामोश होता हूँ, फिर खामोश ही हो जाता हूँ। मैं बीस साल बोला ही नहीं कुछ।
मैं बोला अब दीन की दावत का काम होगा ना तो अपनी एग्जाम्पल दे के नहीं बात करूँगा। I learn my lessons. कितने लोग आए, कितनी ऑफर्स आई, आप अपनी लाइफ के बारे में कुछ खोलें, क्या हुआ था? कि मैंने कहा नहीं भाई, मैं कुछ भी नहीं, आज भी यही समझता हूँ। So I think that thing that keeps you going on is अल्लाह ने मुझे चूज़ किया इस पेन के लिए। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, मेरे नसीब में ये गम आया है, खुशकिस्मत हूँ मैं जिसके नसीब में इन बेवफाइयों का गम आया है। ये हर आदमी को नहीं मिलता। तभी मैंने एक औरत को, बड़े इल्मी घराने से उनका ताल्लुक़ है, बड़ा इल्मी शजरा है उनका, और बड़ी परेशान थी वो। तो उनको मैंने समझाया कि तेरे खाते में ये गम आया इसलिए बेवफाई का, क्योंकि ये तो बड़े किस्मत वाले लोगों को अल्लाह बेवफाई का ज़ख्म देता है, गद्दारी का ज़ख्म बड़े किस्मत वाले लोगों को मिलता है, गद्दार मिले उससे ज़िंदगी। क्योंकि जो सबक बेवफा और गद्दार सिखा के जाते हैं ना, वो मैनेजमेंट 101 और मार्केटिंग 101 और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट 101 या 100 के कोर्सेज नहीं करा सकते। दुनिया में कोई ऐसा कोर्स नहीं है, कोई ऐसा लाइफ कोच नहीं है, कोई ऐसा इंस्पिरेशनल मुआद नहीं है, कोई ऐसा पीटरसन और ये रॉबर्ट ग्रीन वाला माल नहीं है जो इंसान को सिखा सके, जो एक बेवफा सिखा सकता है आपको, जो एक गद्दार सिखा सकता है आपको, जो एक जालिम सिखा सकता है आपको। वो ऐसा सबक दे के जाएगा कि आपको उसके, और एक जाबिर जब आपके साथ करता है ना, जाबिर जो पावर में होके आपके साथ जब करता है ना, तो मछली का सर्वाइवल मगरमच्छ के उस पूल के अंदर जो उसके एवेन्यूज खोलता है ना, इससे बड़ी रहमत अल्लाह की नहीं होती।
It becomes an opportunity.
कि it becomes an avenue of, क्योंकि आप हो ना, देखें आप समझें इस चीज़ को, आपका सवाल का जवाब ये है, what kept going on is the greatness of man. कि आपको शुरू में डर लगेगा, एंग्जाइटी आएगी शुरू, फिर उस एंग्जाइटी को आप अपनी स्पिरिचुअल एनाटमी के तहत ऑटोमेटिकली ओवरकम होना शुरू, आपका डर कम होगा, फिर
सही।
फिर वो आ जाएगी आपके सामने बदनामी, and you will get used to it,
हम्म।
फिर कुछ नहीं होगा आपको। ये हिस्सा ज़रूर अलहदा से रख के सुनाइएगा, द प्रोसेस, कि आदमी कैसे दलेर बनता है। पहले इतनी एंग्जाइटी आएगी कि कोई गोली काम नहीं करेगी, फिर वो फियर जो है थोड़ा थोड़ा उसके साथ शेर के साथ जीने की आदत डालेगा, उस बला के साथ।
फिर वो आहिस्ता आहिस्ता उस बला को खाना शुरू करेगा और वो मॉन्स्टर जो डर की हालत में था वो बॉडी का पार्ट बनना शुरू हो जाएगा आपकी। You get used to eating the monster. और फिर आप
ये वो आपका जुमला याद आ गया, बलाएं खाता हूँ मैं नाश्ते नाश्ते में,
बलाएं खाने वाले, और फिर आप अपनी ज़िंदगी में जहर और अमृत, जहर और मिठास के साथ जीने की आदी बनना शुरू हो जाएंगे। आप एक बच्चे से एक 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 आदमी और एक जर्रे से पहाड़, फूल से कली और खाक से खास और एक जंगल का शेर बनना शुरू होते हैं जब आप वो दो टोल्स में रहना शुरू करें।
मैच्योर आदमी, हम्म, खाक से खास,
What's the difference between between a lion and a rabbit? वैसे ये मिसाल बनेगी नहीं यहाँ पे। एक सिर्फ कंफर्टेबिलिटी में परफॉर्म करता है, शेर अनकंफर्टेबिलिटी में भी परफॉर्म करता है। The toll of discomfort, मतलब आप पे स्ट्रेस भी है और खुशी वाले ट्रिगर्स भी हैं, इसके बीच में ही जंगल में एडजस्ट, उसका कैरेक्टर ऐसा बिल्ड होना शुरू हो जाएगा कि वो आपसे बात कर रहे हैं या चार अजाब खड़े होंगे उसके, उसकी जंग चल रही होगी, उसकी दुश्मनियां चल रही होंगी, मगर ही is also handling. तो मल्टी, कुछ लोग मल्टीटास्किंग सीखते हैं असा और सही के हदीस के अंदर, कुछ लोग मल्टीटास्किंग सीखते हैं शर और अशर के अंदर, और सबसे टॉप ब्रेन मल्टीटास्किंग सीखता है good and evil and evil and evil and good and good and खैर एंड खैरैन एंड शर एंड शरैन एंड खैर एंड शर एंड, इस सारे कॉम्पोजिशन में उसका ब्रेन यूज टू हो जाता है to smile, to talk, to perform, to deliver, to to be composed. वो सीखता है अपने आप को लेके चलना, अगरचे ये जिन खड़े हैं उसकी जिंदगी। ये स्टार्टिंग होती है उसके बादशाह बनने की, कि डर भी खड़ा हुआ है मगर उम्मीद भी खड़ी है। अल-ईमान बैन अल-खौफ वरिजा, दुश्मन भी है, दोस्तियां भी हैं, मुनाफिक भी हैं, और वो चल रहा है अब, मगर स्टार्ट ऐसा नहीं होता उसका।
दुश्मन भी खड़े हैं और साथी भी खड़े हैं,
पहले एंजाइटी है, झटके हैं,
नॉर्मलाइज करते हैं उस फियर को।
फिर आप फिर आप खाना शुरू करते हो उस फियर, वो बला छोटी होना शुरू होती है।
हाँ,
फिर आप इसी तरह के दो फियर्स में रहते हो और आपको लगता है मैं मर जाऊंगा, फिर वो छोटा होता है। और ये जितना आप, अगर तो वो फियर आपको मार गया, ये मैं कहता हूं, मैं आपको ये मैं समझाता हूं कि अपने दुश्मनों के साथ ये करें आप कि देखो जितना तुम मुझे नया वेपन से डराने आओगे ना, उतना अगर मैं मर गया तो ठीक है, वरना मैं उतना ही तुम्हारे वेपन को खा जाऊंगा।
तो आप छोटे हो गए।
तो use your bullets very carefully.
बल्कि it happens in war as well because जंग हारते हैं कुछ, अगर कोई हेलीकॉप्टर मिल जाता है तो वो टेक्नोलॉजी चले जाती है। चा, चाइना ने ही किया है।
मतलब अगर आपका वार वीक हो गया
Yes, if you miss the miss the shot,
तो फिर मैं उसको उसके एक तो आपका आपका वार भी सीख जाऊंगा मैं, उसकी रेजिलियंस भी सीख जाऊंगा और उसको अपने वार में मिक्स करके आप पे वार करूंगा।
reverse engineering हो जाएगी ना। यस, वो आप कहते थे ना, समझ के तनकीद करना, जुमले देना मुझे, वो जुमले जो है ना वो एनर्जी दे देते हैं इधर बहुत।
हाँ हाँ, तो वो जितना तुम मारोगे वो उतना बूस्टर और मिल जाएगा।
<laughs> Yeah.
लेकिन ये शुरू, ये उसके लिए बात उसकी है जो शुरू,
You're not the, you're not bullet bulletproof the first day.
no, they make you bullet, वो आपको बनाते हैं बुलेट, क्योंकि आपके पास और जो अच्छा दूसरे जो भाग, जो डर गया तो डरते सब हैं, जो भाग गया
Obviously, कुछ जख्म खाने पड़ते हैं। Yeah, they make you bullet. ना, उसको तो बलाएं कभी इधर उधर देखेंगी
तो वो सोचें फिर वो जिसने ट्वेंटी परसेंट का आप पे फायर चलाया था ना, अब वो एट्टी, वो ट्वेंटी एट्टी बन के आपको हॉन्ट करेगा अगर आपने मैदान छोड़ दिया तो।
जी कि ट्वेंटी ऐसा हो तो एटी पता नहीं कैसा होगा।
नहीं, वो ट्वेंटी ही एट्टी का बन जाएगा आपके लिए।
हाँ, अच्छा,
अभी आप जहां पे खड़े हो और वो बीस परसेंट फायर कर रहा है आप पे, और अगर आप चार कदम भाग गए पीछे तो वो ट्वेंटी का फायर एट्टी की स्ट्राइक देगा आपको। सो स्टे देयर, हिले नहीं। कुत्तों के नाचने से शेर अपनी ग्राउंड नहीं छोड़ता सरकार। Let them dance, that's what they do, they dance and they bark, and that's what God created them for. A lion is not created to bark. A lion roars on his timings at the perfect opportunity. शेर धाड़ता है, मगर वो कुत्तों के भौंकने का प्रेश, प्रेशर और स्ट्रेस और सारी नैरेटिव बिल्डिंग जंगल में बन रही होती है कि सब भौंक रहे हैं भाई, तो मर ही गया होगा शेर। वो एक धाड़ता है और बड़ी एक्यूरेट धाड़ होती है उसकी, to silent the entire terrain. मगर डर है, खौफ है, पता है भाई सौ कुत्ते आ गए हमारे। एक शेर सौ कुत्तों से नहीं लड़ सकता, एक शेर शायद दस कुत्तों से भी नहीं लड़ सकता और दस लगड़ बगड़ से भी नहीं लड़ सकता। शेर सिर्फ अपने इमेज से लड़ता है पब्लिक के साथ। भौंकने चाहे सौ भी आ जाए, he just has to learn the art of being a lion. तो शेर बनना एक फन है पूरा। शेर का मतलब ताकत नहीं है, शेर का मतलब साइज नहीं है, शेर का मतलब स्पीड नहीं है, शेर का मतलब ब्रेन्स नहीं है, शेर का मतलब शेर है बस।
स्पीड नहीं है।
That's it. वो बनने के अंदर ना वो प्रोसेस है एब्जॉर्ब करने का।
जिगर और कलेजा बड़ा करना हाँ यार
शेर एब्जॉर्प्शन का नाम कि शेर प्रेशर एब्जॉर्ब करता है, स्ट्रेस एब्जॉर्ब करता है, कॉम्पोजिशन रखता है। अब वो कॉम्पोजिशन उसके बाल निकालती है, एक हैबत क्रिएट करती है, एक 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 ऑरा और एक आम्बियंस क्रिएट करता है, एक कैरेक्टर रखता है, एक चाल रखता है अपनी। In the thick in the thin उसने ये रखना है कि मुझे कोई ना कोई देख रहा होगा, एंड that is automatic. वो अप, वो हाथी की, लोमड़ी की, चीते की, जैगवार की और वो जंगल के मुख्तलिफ नस्ल के जानवरों की कन्वीनियंसेस और कंफर्ट जोन नहीं ले सकता, क्योंकि उनकी औकात ही यही थी। जराफ लंबा है, वो लंबा ही रहना चाहता है, वो फैलना नहीं चाहता, तो उसने फैलाव का कंफर्ट, फैलने का इनकम्फर्ट, इनकन्वीनियंस लिया ही नहीं। हाथी बड़ा है, ठीक है, मगर उसने फहम व फरासत की आग से गुजरना ही नहीं है। लोमड़ी तेज है मगर दलेरी दिखाने की डोमेन में नहीं आना चाहती कभी भी। चीता तेज है, बहुत तेज है, मगर स्ट्रेटेजिक स्ट्रक्चरल मैनेजमेंट और पैक हंटर्स को हैंडल करने का स्ट्रेस नहीं लेना चाहती। कुत्ते पैक हंटर्स हैं, वुल्फ्स पैक हंटर्स हैं, मगर सिस्टम के अंदर जहां पे दूसरे किस्म के ब्रेन्स दिखाने हैं, उसका स्ट्रेस लेना है या किसी और की, वो नहीं लेंगे। वुल्फ अपने कैरेक्टर से नहीं हंट करता, वुल्फ अपने पैक एबिलिटी से हंट करता है। शेर हंट करता है अपने नाम पर, अपने कैरेक्टर पर। उसके लिए एक आग है उसकी, उसकी दुश्मनियां ही उसकी दलील है उसके हक होने पर। Everybody has issue with the lion, but they want a lion in the courtyard. इसके लिए वो ग्रेटनेस, वो आग कि मेरा, मैं चूज हुआ हूं आसमान से ये बनने के लिए। That's what kept you, keeps you going on. आप पूछेंगे ना किसी बड़े आदमी से, मैं, हम तो बहुत छोटे लोग हैं, what kept you going on, आगे से ही बोलेगा मुझे आता नहीं है और कुछ करना,
सही है,
इन्हें बहुत कुछ करना आता है, मुझे सिर्फ यही करना आता है कि मैं बना ही इस काम के लिए।
मुझे यही करना आता था।
तो मैं अल्लाह, वो कहते हैं ना, खालिद बिन वलीद के बड़े प्यारे जुमले थे, May Allah never let the eyes of the coward sleep in the night. अल्लाह किसी बुज़दिल की आंख को नींद ना दे। और मेरी दूसरी दुआ है, अल्लाह किसी दलेर बहादुर शेर को कुत्तों के हाथों ना मरवाए। मेरी उनको एडवाइस है, कीप वॉकिंग, जिस दिन तुझे मारने आना चाहिए तो शेर ही मारने आना चाहिए। तो select your enemy wisely and select your battles wisely.